तोल मोल के बोल किन किन दीदू की खुल गई पोल। दुनिया में बहुत कुछ चल रहा है, दुनिया में बहुत कुछ चल रहा है। कितने चेहरे होते हैं बेनकाब, वो दिखाएंगे आपको जल्द ही। और जो लोग कहते हैं कि आपको आपको दूसरों के घरों में झांकने की ज़रूरत नहीं है, तो उनके लिए एक बहुत बड़ा मैसेज है कि अपने घर में आप न्यूज़ चैनल बंद कर दीजिए, मत देखा करें दुनिया में चल क्या रहा है। और आप हमारे यहाँ देखने मत आया करें कि हम किसके ऊपर कर रहे हैं बात। Hello friends, welcome to my channel dimple vlogz. तो कैसे हो आप सब लोग? एकदम बढ़िया ना, मस्त ना, वेरी गुड। तो जी मैं आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाना चाहती हूँ, एक छोटा सा गाना, और करनी चाहती हूँ एक छोटी सी रिक्वेस्ट। I hope आप लोग ये मेरी रिक्वेस्ट ज़रूर पूरी करोगे। चलिए पहले गा लेते हैं गाना। सानू नहर वाले पुल ते बुला के, सानू नहर वाले पुल ते बुला के, चन्न माही कित्थे रह गया, सानू नहर वाले पुल ते बुला के। तो ये गाना वैसे तो मुझे कल गाना चाहिए था, कल भी वैसे मैंने एक गाना गाया था, लेकिन वहाँ तक आप लोग पहुँचे नहीं। चलिए कोई बात नहीं, लेकिन मैं सबसे पहले करनी चाहती हूँ रिक्वेस्ट, आप कमेंट सेक्शन में बता देना ये गाना मैंने किसके ऊपर गाया था। और आप लोगों से जो रिक्वेस्ट है वो ये है कि कोई भी किसी यूट्यूबर का नाम नहीं लिखेगा और ना ही कोई लिंक शेयर करेगा, उनके चैनल का नाम लिखेगा, ठीक है जी। I hope मेरी फैमिली जो है वो तो मेरे को पूरा फुल सपोर्ट करेगी। तो चलिए आज का वीडियो जो है वो स्टार्ट करते हैं, ना इधर उधर की बातें करते हुए। आज की पुत्तन ने बर्फ बर्फ तो कहती थी वो, लेकिन जो कि उन्होंने अब बंद कर दिया, लेकिन अब फाट फाट भी कह सकती हैं। चलिए इंग्लिश में नहीं तो हिंदी में बता देती यार। अगर तुम साउंड सुना सकती हो, उस चीज़ को कट नहीं कर सकती, तो फिर तुम बोल सकती थी। तो चलिए ये थोड़ा सा फनी ऐसे ही मैंने इसमें इंक्लूड कर दिया। जो है बातें करेंगे, तोल मोल के बोल खुल गई सबकी पोल, सबकी किनके दीदूस की। तो जो कुछ लोग आकर मेरे वीडियोस पर कमेंट सेक्शन में आके बोल के जा रहे हैं आज, क्योंकि उन उधर तो कमेंट सेक्शन ऑफ हो जाते हैं, उधर तो उनको कोई रिप्लाई मिलते नहीं है, लेकिन उनको ये मोहल्ले की आंटी, उन मोहल्ले की दीदूस के लिए, जो कि मोहल्ले की दीदूस हैं, मोहल्ले की आंटी उनके लिए क्या बोल रही है, तो ये दीदूस को तो पता है, लेकिन दीदूस इन लोगों को रिप्लाई नहीं देती, क्योंकि ये मोहल्ले के लोग नहीं है ना, ये इधर उधर के लोग हैं, आ जाते हैं बस सुनने के लिए, क्योंकि वहाँ पर इनको रिप्लाई नहीं मिलता। लेकिन ये भी वही देखना चाहते हैं कि ये मोहल्ले की आंटी उनके लिए क्या बोल रही है, है ना, इसीलिए तुम लोग यहाँ पर आते हो। तो ये लोग वो हैं जो कि अनवांटेड हैं, जिनको हम लोग बुलाना नहीं चाहते हैं, लेकिन ये आते हैं, फिर भी हम लोग इनका स्वागत करते हैं। बड़े ही प्यार से इनको भी रिप्लाई दिया जाता है जो ये लोग पूछते हैं। बट कमेंट जो है रिमूव करके मत जाया करें। तो कुछ के तो खैर मेरे फैमिली मेम्बर भी बहुत अच्छे कमेंट करते हैं, तो उनके भी कमेंट जो है वाईटी पता नहीं क्या चक्कर चल रहा है, कुछ तो problem है। चलिए वीडियो जो है हम करते हैं स्टार्ट। तो वीडियो में आज आ, मैं ये आप लोगों को बताना चाह रही हूँ कि जो टाइटल थंबनेल दीदूज रखती हैं, आज हुआ हमारे साथ ये ये क्या हो गया हादसा, मेरे घर में हो गई चोरी, जहाँ फिर आधी रात को आया फ़ोन, कौन था, कैसे आ गई पुलिस मेरे घर। ये जो दीदूज है ना, ये अपने व्यूअर्स के मेंटली हेल्थ के साथ खेलती हैं, जो कि व्यूअर्स आपको पता है कितने अटैचमेंट हो जाती है व्यूअर्स को भी, कितने अटैच्ड हो जाते हैं वो अपने इन यूट्यूबर्स को जिनको वो डेली सोप में देखते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि एकता कपूर के वो सीरियल आते थे, ठीक है। वो अपनों से कम, मतलब कि अपनों से वो उतने अटैच नहीं होते जितना वो टीवी सीरियल को देख के रोकती थी कि तुलसी ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, है ना। वैसे ही इन यूट्यूबर्स के साथ जो अपने घरों की सब बातें दिखाते हैं, छोटी छोटी बातें दिखाते हैं, लेकिन अपने व्यूअर्स को रिप्लाई देना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, ठीक है। तो रिप्लाई ना देने से इनके जो यू इनके जो व्यूअर्स हैं वो कहीं ना कहीं हर्ट हो जाते हैं। तो भगवान ना करे कि उस परेशानी में वो सारी रात सो नहीं पाते हैं, तो कुछ भगवान ना करे ऐसा कुछ हो, तो प्लीज़ रिप्लाई दे दिया करो, आप तो कमेंट टर्न ऑफ कर देती हो। तो हमारे कमेंट जो है, कमेंट सेक्शन जो है मेरे वीडियोस का हमेशा ओपन रहता है, लेकिन हाँ कुछ जो घटते हैं तो ये हम लोगों ने भी सेटिंग कर रखी है, तो यूट्यूब हम तक उन लोगों को पहुंचने ही नहीं देता। उनको अपने कमेंट जो है दिखते हैं, लेकिन हमें उनके कमेंट नहीं दिखते। तो मैं यहाँ पर ये बताना चाहती हूँ कि वो अपने घर की एक छोटी छोटी सी बात शेयर करती हैं। तो तो मैं यहाँ पर एक बात ये भी बताना चाहती हूँ कि जैसे कि ये दीदू जो हैं वो भी हम लोगों से बहुत कुछ सीखती हैं। जैसा कि मैंने कल भी बताया था, वो जो लखनऊ वाली दीदू हैं, दीदू का, अच्छा आप लोग ना मुझे एक कल कमेंट आया था, उनको ये भी problem हुई थी कि जैसे मेरे व्यूअर्स जो हैं, मेरी फैमिली जो है नाम लिख देती हैं कि जैसे कि पुत्तन का और का है ना, तो वो कहते हैं कि अपने नाम लिखो। अच्छा ऐसे भी कोई problem होती है, तो मुझे इस चीज़ का नहीं पता था। लेकिन जलंधर पंजाब में, सिर्फ जलंधर में नहीं, पंजाब में आपको हर दूसरे घर में नन्नू मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए कोई बात नहीं, हम लोग भी कोई नाम सजेस्ट कर लेते हैं। वैसे तो रखे हुए हैं हम लोगों ने, तो बड़े बड़े ही रिस्पेक्टफुल नेम रखे हुए हैं उनके, तो ऐसे वैसे कोई नहीं रखे हुए। चलिए कोई बात नहीं, ये भी इस बात पे भी सोचा जाएगा, इधर उधर ना घूमते हुए बात आते हैं लखनऊ वाली पे। उन्होंने भी कुछ सीखा, जैसा कि मेरी वीडियो में मैं बोलती हूँ कि आप हो तो मैं हूँ। उन्होंने अपने कम्युनिटी सेक्शन पर उस चीज़ को कम्युनिटी सेक्शन पर नहीं, कम्युनिटी पर, मैं भी पता नहीं क्या बोल रही हूँ फ्लो फ्लो में। तो कम्युनिटी पर उन्होंने शेयर किया कि आप हो तो हम हैं। तो ये वर्डिंग सबको पता है, कोई भी यूट्यूबर नहीं मतलब कि यूज़ करता। तो बाकी मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं कि कभी भी बंदे को अहंकार नहीं करना चाहिए, चाहे वो कितना भी बड़ा क्यों ना हो जाए, क्योंकि वो भी यहाँ से वहाँ तक पहुँचा, उसको पहुँचाने में उतना ही उन व्यूअर्स का हाथ है जितना कि उनके अपनों का हाथ है, और बाकी तो भगवान की कृपा है, उनके ऊपर दया दृष्टि है। तो कल जो मैं बात करूंगी, आज तो उस टॉपिक पे नहीं करूंगी, लेकिन कल बात करूंगी उनके ऊपर जिन्होंने मेरे साथ ही अपना सफ़र शुरू किया था यूट्यूब का, लेकिन मैं रेगुलर नहीं थी वो। तो हाँ, मैं यहाँ पर ये बता रही थी कैसे वो अटैच्ड होते हैं अपनी इन दीदूस के साथ में, और दीदूस जो है कैसे उनकी इमोशनल, उनके साथ इमोशनल गेम खेलती हैं, अप, उनकी इमोशन के साथ खेलती हैं। ऑफ कैमरा बड़ी खुश होती हैं कि व्यूज़ आ रहे हैं, व्यूज़ आ रहे हैं, व्यूज़ आ रहे हैं, और अच्छे से भरपेट खाना भी खाती हैं, ठीक है। लेकिन वो बेचारे खाना नहीं खा पाते क्योंकि कमेंट टर्न ऑफ हो जाते हैं। और मैं यहाँ पर ये बताना चाहती हूँ कि हम जैसे, मेरे जैसे चलो ना सही, और भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत कुछ बहुत अच्छा अच्छा दिखा रहे हैं, सिखा रहे हैं। वैसे जेन्युइन यूट्यूबर्स किसी को पसंद नहीं आते, ठीक है। तो टाइटल थंबनेल हम लोगों ने इन्हीं बड़े यूट्यूबर्स के, बड़े यूट्यूबर्स से सीखा है कि ऐसे ऐसे डालोगे, हाय गिरने लगा था, ऐसे ऐसे डालोगे टाइटल थंबनेल तो ही आप लोगों को भी व्यूज़ आएंगे, क्योंकि हमारी जो फैमिली हमारे साथ जुड़ी है और नए लोग भी जुड़ रहे हैं, ठीक है। लेकिन जो उनको, उनके कुछ ऐसे उछलते कूदते कुछ लोग आ जाते हैं, चलिए उनको हम लोग इग्नोर करते हैं। कल का मेरा थंबनेल टाइटल लगाने का ये था रीज़न, आज भी मैं लगाऊंगी, ऐसे ही कुछ लगाऊंगी। तो उसमें मैं आपको पहले से ही अपनी ही वीडियो में बता रही हूँ कि एक मैसेज दे रही हूँ मैं व्यूअर्स को, मेरी तो फैमिली है उनको तो पता ही है, तो व्यूअर्स जो हैं उनके जो इधर उधर से आते हैं, जिनको वहाँ रिप्लाई नहीं मिलता वो जहाँ रिप्लाई चाहते हैं, और बहुत ही पोलाइटली और बहुत ही प्यार से मैं उनको रिप्लाई भी देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे थंबनेल और टाइटल ऐसा लगाने का, देखिए थंबनेल और टाइटल लिखने का हमारा कोई बहुत बड़ा ऐसा नहीं होता, लेकिन हाँ इसका रीज़न मैं आपको ये बताती हूँ कि लोग वही सब चीज़ें देखना चाहते हैं जो बोल के, जो बोल के जाते हैं ना मोहल्ले की आंटियाँ, है ना, तो मोहल्ले की दीदूस के लिए वो वही सब कुछ देखना चाहते हैं, क्योंकि जेन्युइन यूट्यूबर्स जो हैं वो तो उनको पसंद ही नहीं आते, ना रेसिपी ना घरों की नॉर्मल बातें नहीं पसंद आती। तो हम लोग ऐसे व्यूज़ बिल्कुल नहीं चाहते कि अपने ही परिवार वालों की बदनामी करें सोशल मीडिया पे और व्यूज़ बटोरें।
ठीक है? और उसके बाद जो हमारे सब्सक्राइबर, जो व्यूअर्स जो हैं, फैमिली हमारी बन जाती हैं, जो इमोशनली हम लोगों के साथ जुड़ जाती हैं, तो हम लोग उनकी इमोशन के साथ नहीं खेलते, ठीक है? जो मोहल्ले की दीदूज़ हैं वो खेलती हैं, हम लोग नहीं खेलते। मेरी वीडियोस में होता क्या है, एडवाइस होती है, एडवाइस के साथ साथ घर जोड़ने की बातें होती हैं, घर तोड़ने की नहीं। और आज जो एक दो तीन चार कुछ ऐसे कमेंट आए थे तो फिर उनको जाना नहीं चाहिए, वो अपने ही कमेंट रिमूव करके क्यों जाते हैं। और कमेंट लिखने से पहले ये सोच लें कि वो यहाँ पर ये उम्मीद करते हैं कि डिम्पल मैम, मैम बोल रही हूँ मैं बिल्कुल, आ, कि डिम्पल मैम या डिम्पल आंटी हमें रिप्लाई ज़रूर देगी, इसलिए आते हो ना आप लोग कमेंट करने। तो बिल्कुल मैं रिप्लाई दूंगी जब आप यहाँ पे हो, लेकिन अपने कमेंट डिलीट करके मत जाया करें जी। उन लोगों के लिए जो लिखते हैं और तुरंत फिर चले जाते हैं, जहाँ फिर यूट्यूब रिमूव कर देता है या जो भी है, हम तक वो पहुँचते नहीं हैं। मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि ये प्रॉब्लम्स कुछ चल रही है। इवन मेरे भी जो प्यारी सी फैमिली मेम्बर हैं वो इतना मतलब अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं तो वो भी मेरे तक नहीं पहुँचते हैं। ये कुछ प्रॉब्लम चल रही है उनकी तरफ से। तो चलिए थोड़ी सी बात करते हैं, डकारू की ओर चलते हैं, क्योंकि डकारू ने बहुत करी है कल किचन की सफाई, बहुत अच्छे से सफाई करी, लेकिन मम्मी ने फिर से झमेला कर दिया। मम्मी ने कहा नहीं मुझे नहीं पसंद है तुम्हारी ऐसी सफाई, इधर से उधर इधर से उधर सामान मम्मी ने फिर से सेट कर दिया। तो वीडियो मैं तो आज बहुत अच्छा बनाना चाह रही थी, वीडियो में बहुत सारी बातें करनी चाह रही थी, लेकिन जो एक्चुअल में एक्चुअल में जो बड़े यूट्यूबर होते हैं ना, उनसे कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। तो कल की जो मेरी वीडियो है वो मैंने पहले भी बोला था कल की वीडियो में, लेकिन कुछ लोग जो है लास्ट तक नहीं पहुंचते। मैं ये आज बार बार कह रही हूँ क्योंकि सर जो दो चार लोग पहुंचते हैं लास्ट तक उनको वो बात पता होती है। तो एक ने तो कल मेरे साथ पूरी बातचीत भी हुई है हमारी आपस में, हमारी बातचीत हुई है आपस में कमेंट के थ्रू, क्योंकि उनको पता लग गया कि कौन सी यूट्यूबर प्रेग्नेंट है, लेकिन उसकी बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल भी वैसी नहीं है जैसे जिस हिसाब से वो काम कर रही है, तो लग ही नहीं रहा कि उसके ये शुरुआती के दिन है। और एक बड़ी यूट्यूबर है वो जो बन चुकी है माँ, उनके घर आ गई है बेबी गर्ल। मैं पहले से बता रही हूँ वो इसलिए कि उन्होंने कोई भी ये झंझट नहीं पाला, बहुत बड़ी यूट्यूबर है वो, ट्रेंडिंग में उनकी वीडियो आ रही है और ये बिल्कुल भी उन्होंने झंझट नहीं पाला कि रिवील करेंगे, फेस रिवील करेंगे, ऐसा कुछ नहीं। स्टार्टिंग में उन्होंने बेबी को भी दिखा दिया। तो चलिए जी, ये तो मतलब हम लोग जिन पे बात करते हैं वो बड़े यूट्यूबर नहीं है, सीखने को कुछ नहीं मिलने वाला उनसे, ठीक है। और बड़ी यूट्यूबर, हाँ जी वो बड़ी यूट्यूबर हो गई हैं जिन्होंने सफ़र मेरे साथ ही शुरू किया था। हम दोनों की बातचीत भी होती थी, लेकिन कमेंट के थ्रू, पर्सनली कभी नहीं, कमेंट के थ्रू बात होती थी। और हम लोगों ने उस टाइम पे किसी पे वीडियो बनाई थी और वो भी किसी की वीडियो बना के ही पहले थोड़ा सा आगे बढ़ी हैं और आज की तारीख में वो किसी को रिप्लाई देना भी पसंद नहीं करती। तो जी चलिए मिलते हैं कल एक अच्छी सी वीडियो के साथ, जिसमें आएंगी कुछ दीदूज, दो तीन चार, ठीक है। हो सकता है उनमें से कईयों को आप जानते भी ना हो, लेकिन उनको भी आपको उनसे भी रूबरू करवाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दुनिया में बहुत कुछ चल रहा है, दुनिया में बहुत कुछ चल रहा है। कितने चेहरे होते हैं बेनकाब, वो दिखाएंगे आपको जल्द ही। और जो लोग कहते हैं कि आपको आपको दूसरों के घरों में झांकने की ज़रूरत नहीं है, तो उनके लिए एक बहुत बड़ा मैसेज है कि अपने घर में आप न्यूज़ चैनल बंद कर दीजिए, मत देखा करें दुनिया में चल क्या रहा है। और आप हमारे यहाँ देखने मत आया करें कि हम किसके ऊपर कर रहे हैं बात। तो चलिए मेरी फैमिली, अपना ध्यान रखें, अपने अपनों का ध्यान रखें, क्योंकि आप हो तो मैं हूँ।